सा खिचड़ी।
हाँ। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है। कंटेमिनेशन ocd, कंटेमिनेशन ocd में ट्रिगर कोई भी हो सकता है। कुत्ता भी कंटेमिनेशन ocd में ट्रिगर बन जाता है। वैसे कुत्ता ट्रिगर कई प्रकार की ocd में बनता है, कंटेमिनेशन ocd में भी बनता है, इलनेस एंजाइटी डिसऑर्डर में भी बनता है और PHOBIA में भी बनता है। तो आज हम इलनेस एंजाइटी डिसऑर्डर की तो बात नहीं करेंगे कि आपको रेबीज होने का डर लगता है या बीमारी होने का डर लगता है, उस विषय पर बात नहीं करेंगे। आज बात करेंगे कि कुत्ते से घिन आना, कुत्ता गंदा लगना, कुत्ते की पोटी गंदा लगना, कुत्ता अगर टच हो जाए, पास से निकल जाए, उसकी आवाज सुनाई दे जाए, तब भी गंदगी का एहसास होना और उसके बाद धोना, हाथ धोना, नहाना, ये कंपल्शन करना, आज इसकी बात करने वाले हैं। तो हमारे साथ प्रिया जी हैं। प्रिया जी, आपका स्वागत है कि आप ऑफलाइन सेशन लेने आए और आज आपको ऑफलाइन कुत्तों से मिलवा भी देते हैं, क्योंकि यहाँ बहुत सारे कुत्ते हैं, रंग बिरंगे कुत्ते हैं, लेकिन इनको खास करके काले कुत्ते से ही डर लगता है।
थैंक यू.
तो आज इनकी मुलाकात स्पेशली काले कुत्ते से ही करवाएंगे। तो इससे पहले इनके मन का डर गीता थेरेपी से निकाल देते हैं। तो कुत्ते से कैसे कैसे डर लगता है, एक बार जरा दोहरा दीजिए।
ऐसे बस घिन आती है पास से निकलने से, या जैसे सड़ा हुआ कोई होता है उससे बहुत ज़्यादा, और वो घबराहट,
हाँ, अच्छा
घबराहट, बेचैनी, वो टैक्सा
अच्छा, कुत्ता पास से निकल गया तो क्या महसूस होता है?
बहुत गंदा लगता है, बहुत घिन आती है।
उसके बाद आप क्या करती हो?
वही नहाना धोना या कहीं भी किसी चीज़ से टच नहीं होना नहाने से पहले, अगर हो गई तो फिर वो चीज़ भी ख़राब हो जाती है, जैसे दीवार हो या ये दरवाज़ा हो, कोई भी कुछ भी हो।
हाँ हाँ,
बाथरूम में घुसने से भी अगर कहीं टच हो गई दीवार से तो वो भी उससे भी हो जाती है।
बिल्कुल हो जाती है। तो कोई बात नहीं, आज उसी से डर निकाल देते हैं। तो सबसे पहले आपने गीता थेरेपी फॉर्मेट बनाना है। गीता थेरेपी फॉर कुत्ता लिख दें, कुत्ते से है ना, कुत्ता।
हाँ।
तो अब इस बात आप ध्यान रखिएगा कि प्रॉब्लम कुत्ते में नहीं है, प्रॉब्लम हमारे दिमाग में ही है, खराबी कुत्ते में नहीं है।
अगर पूरी दुनिया के कुत्ते हटा दें तो कुत्ते का स्थान बिल्ली ले लेगी, फिर छिपकली ले लेगी, फिर कोई दूसरा जानवर ले लेगा। समस्या कुत्ते में या ऑब्जेक्ट में नहीं है, समस्या मन में है। इस बात को गांठ बांध लेना है। क्या समझे प्रिया जी?
ये समस्या मन में है।
हाँ, समस्या मन में है, कुत्ते में नहीं है, लेकिन दिखती कुत्ते में है। तो कुत्ते में समस्या कैसे दिखती है, कैसे मन खराब हुआ, इसी प्रोसेस को हम गीता थेरेपी से जान रहे हैं। सबसे पहले आपने ए लिखना है, उसके बाद बी, फिर सी, और अंत में क्या आता है?
जी।
बोलते जाइएगा, मौन धारण करके नहीं बैठना है, मौनधारी बाबा नहीं बनना है, ठीक है। ए को क्या बोलते हैं? बोलिए, क्या बोलते हैं?
ठीक है।
ट्रिगर।
ठीक।
वेरी गुड, मौन व्रत तोड़ दिया। और बी में ऑब्सेशन, एहसास लगना या विचार अटकना,
अवशेष। हाँ
विचार अटकना, ठीक है, मन में एक ही विचार फंस जाता है, रिपीटेड विचार होना, शक होना या वहम, ये है बी। तो बी के बाद सी आता है, इसकी वजह से फिर एक खतरा पैदा होता है, संभावित खतरा या नुकसान। पहले इतना समझ लेते हैं, फिर डी की बारी आएगी। तो सबसे पहले ट्रिगर क्या है, क्या देख लो तो आपको गंदगी का एहसास होता है?
डॉग।
डॉग, किसी कोई भी डॉग हो,
हाँ, ब्लैक से ज़्यादा है।
हम ब्लैक से ज्यादा है, चलिए डॉग कर लेते हैं। तो आपने डॉग देखा, तो डॉग देखते ही क्या विचार मन में आता है, क्या विचार फंस जाता है? हाँ हाँ, मान लीजिए आप
महकेंगे फिर से खुशियों के रंग भगवत गीता थेरेपी कोर्स के संग। इतिहास का पहला ऐप जो गीता के माध्यम से ocd depression का इलाज आसान बनाएगा। ocd depression का इलाज हुआ और भी आसान, और वो भी बिना दवाई घर बैठे। किसी को बीमारी की चिंता है तो किसी को चिंता की बीमारी है। भगवत गीता ने लाखों करोड़ों का जीवन बदला है और आपका भी बदलेगा। गीता थेरेपी कोर्स में आपको मिलेगा सभी 11 प्रकार की ocd का संपूर्ण इलाज, जैसे गंदगी का वहम, बार-बार हाथ धोना, बार-बार सफाई करना, बार-बार लॉक दरवाजा चेक करना व अन्य सामान की चेकिंग बार-बार करना, एक ही विचार बार-बार आना, नुकसान व मरने मारने का विचार आना, HIV, rabies, cancer, heart attack का विचार आना, आईबीएस और नींद न आने की समस्या का हल गीता कोर्स में मिलेगा। आत्महत्या वाले विचारों से मुक्ति भी गीता थेरेपी कोर्स से मिलेगी। Rajender Jodhpuria ऐप पर आपको ocd से संबंधित Rajender Jodhpuria की किताब भगवत गीता के मनोवैज्ञानिक रहस्य और अन्य टिप्स पढ़ने को भी मिलेंगे। गीता है महान थेरेपी। गीता में सीबीटी, हिप्नोथेरेपी, माइंडफुलनेस, ईआरपी व अन्य बहुत सी साइकोथेरेपीज का समावेश मिलेगा। Rajender Jodhpuria ऐप एक, फायदे अनेक। आज ही प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो देर क्यों, अभी जाइए डिस्क्रिप्शन में और लिंक पर क्लिक करके प्ले स्टोर से अभी डाउनलोड कीजिए Rajender Jodhpuria ऐप और पाइए अपनी सभी समस्याओं का हल।
मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है। सड़क पे जा रही हैं और डॉग दिख गया तो आपको क्या महसूस होता है, विचार क्या आता है?
जी, पता नहीं मेरे एकदम से नहीं घिन आती है, जैसे मेरी पूरी बॉडी पर कुछ गंदा गंदा सा हो गया,
हाँ हाँ। हाँ, गंदगी का एहसास होना, गंदगी व घिन, घिन का विचार या एहसास। तो जैसे ही विचार आपके मन में गंदगी या घिन का आता है, उससे फिर फ्यूचर में क्या डर पैदा होता है, क्या लगता है कि क्या हो जाएगा? मान लीजिए आपके मन में गंदगी वाला विचार आया और आपको एहसास हुआ कि आप गंदी हो गई, तो उसके बाद फिर क्या फ्यूचर में क्या हो जाएगा?
बस सब गंदा हो जाएगा, बिस्तर भी, बाथरूम, रूम, हर चीज।
हाँ। हाँ, घर में गंदगी फैल जाएगी।
हाँ।
अब जैसे ही एहसास होता है, आपको लगता है कि अब मैं जहां जाऊंगी, जिस सामान को टच करूंगी, वो सारा सामान गंदा हो जाएगा। ये आपकी कहानी है। सबसे पहले आप डॉग को देखती हो, डॉग को देखते ही आपके मन में विचार आते हैं, गंदगी का एहसास होता है, घिन का एहसास होता है, और फिर यही विचार अटक जाता है, फंस जाता है, और इसी से फिर फ्यूचर में खतरा मंडराता है कि अब तो घर गंदा हो जाएगा, जहां जाएगी वो स्थान गंदा हो जाएगा।
हम्म,
तो इससे बचने का उपाय भी मन बताता है। ये बात ध्यान रखनी है, ये जो ऑब्सेशन है ये प्रेजेंट में पैदा होते हैं और खतरा हमेशा फ्यूचर से संबंधित आता है कि प्रेजेंट में आपको गंदगी का एहसास हो गया तो फ्यूचर में फिर डर दिखाएगा कि फ्यूचर में घर गंदा हो जाएगा।
हम्म, हाँ।
तो फ्यूचर का डर हटाने के लिए फिर आप एक उपाय करती हो, सॉल्यूशन।
हम्म,
सॉल्यूशन मन क्या बताता है? जो सॉल्यूशन बिकम ए प्रॉब्लम, जो प्रॉब्लम ही बनता है।
हम्म, प्रॉब्लम।
सॉल्यूशन क्या है? हाँ, सॉल्यूशन मन बताता क्या है? मन दो तरह के सॉल्यूशन बताता है। एक तो डूइंग करो, डूइंग इज इक्वल टू करना, मतलब मरना।
करना। हम्म,
तो क्या करने को मन कहता है? या अवॉइड, या भगवान श्री कृष्ण जिसे त्याग कहते हैं, ठीक है। तो अब क्या करने को मन कहता है कि घर गंदा नहीं होगा, घर में गंदगी नहीं फैलेगी, नहा लो, ये मन कहता है।
तो नहा लो, हाथ धो लो,
नहाना, हाथ धोना और
कपड़े धोना, ये सब कुछ।
हाँ, नहाना, हाथ धोना, हाथ कपड़े धोना,
हाँ,
उससे फिर खतरा टल जाता है ना। उससे जो ये संभावित खतरा, नुकसान था गंदगी फैलने का, वो कम होता हुआ सा महसूस होता है या लगता है। और फिर अगली बार मन क्या कहता है कि भाई कुत्ता दिखेगा तो गंदे हो जाओगे, इससे अच्छा है कि कुत्ते को देखो ही मत या घर से ही मत निकलो।
हाँ, देख कोई ना। हाँ।
तो आप क्या करती हो?
नहीं निकलती, नहीं देखती।
हाँ, घर से बाहर नहीं जाना, या घर से बाहर जाना तो आंख बंद करके, हाँ, घर से बाहर नहीं जाना या आंख बंद कर लेना।
निकलती हूँ तो भी नहीं देखती। हाँ जी, हाँ। हम्म,
घर से बाहर जाएं तो आंख बंद करना, आंख बंद करना, ये आपका त्याग है या अवॉइडेंस है।
हम्म,
अब अवॉइडेंस जितना करोगे उतना भी फंसोगे। तो ये प्रिया जी आपकी पूरी स्टोरी है, स्टोरी ऑफ प्रिया। ये प्रिया ऐसा करती हैं, ठीक है। यही ocd वालों की कहानी रहती है कि सबसे पहले ट्रिगर से आमना सामना होता है, ट्रिगर के बाद मन में विचार फंसता है और वही विचार फिर खतरा पैदा करता है, फ्यूचर में कोई डर दिखाता है, फिर उसी फ्यूचर के डर को हटाने के लिए कुछ न कुछ कंपल्शन किया जाता है जिसे डूइंग कहा जाता है, और फिर अगली बार इस झमेले से बचने का उपाय मन देता है जिसे अवॉइडेंस कहते हैं या त्याग कहते हैं। कृष्ण जिसे त्याग बोलते हैं। अर्जुन भी तो युद्ध का त्याग कर रहा था। ocd वाले बाहर जाने का त्याग कर देते हैं कि बाहर नहीं जाएंगे, घर में बैठे रहते हैं, देखना बंद कर देते हैं। तो आप ऐसा कितने सालों से कर रही हैं?
हम्म, ये बाईस तेईस साल
22-23 सालों से ऐसा कर रही हैं। तो अब देखिए, जैसा आप कर रही हैं ऐसा करके तो आप ठीक नहीं हो सकती, इसके लिए आपको तरीका बदलना होगा।
हम्म,
तो आप यहाँ पर आई हैं तो यहाँ पर कुछ नया सीखने के लिए या सही रास्ता पता करने के लिए आई हैं।
सही रास्ता जानने के लिए आई है ना, तो सही रास्ता मैं बता रहा हूं, उसी रास्ते पर आपने चलना है।
हाँ जी।
अगर आप उस रास्ते पर चलोगी तो ठीक हो जाओगी, अगर उस रास्ते पर नहीं चली तो क्या हो जाएगा, ठीक नहीं हो पाओगे।
नहीं होगी।
तो अब आपको सही रास्ते पर चलना है, जो रास्ता मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो अब आप समझिए कि 22 सालों से तो इस रास्ते से आप चली हो, कि आपने गलती क्या की है कि डी से सी को ठीक करने की भूल की है। ocd वाले गलती यही करते हैं कि वो डी से ए तक आते हैं, डी से ए को ठीक कर लेंगे, जो कि ocd वाला ही काम है। क्योंकि जितना आप डी ज्यादा करोगे उससे सी बड़ा हो जाएगा, सी बड़ा तो बी भी बड़ा, बी बड़ा तो ए बड़ा, और फिर सारा झमेला ही दोबारा शुरू हो जाएगा। तो आपने जो सॉल्यूशन बनाए हैं वही प्रॉब्लम है। भी हाथ धो करके या घर से बाहर न निकल करके आप खतरे को टालने की कोशिश कर रही हैं। आपने गलती, पहली गलती ये की कि हाथ धोने से खतरा टल जाएगा, ये रॉन्ग बिलीफ बना लिया। हाथ धोने से गंदगी फैलने का खतरा नहीं टलता, क्योंकि ये खतरा झूठा है। सबसे बड़ी समस्या ये सी है, सी में गड़बड़ी है। सी को अगर ठीक कर लिया तो सब कुछ ठीक, क्योंकि सी है ही नकली। लेकिन देखिए गंदगी फैलने का खतरा कितना था, zero point zero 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 percent, लेकिन आपको ये खतरा असली लगा और असली मान के आपने हाथ धोए और कपड़े धोए, तो इससे एक मन की प्रोग्रामिंग हो गई, मन का रॉन्ग बिलीफ बन गया कि खतरा तो था लेकिन हाथ धोने से ही टला। अगर आप हाथ नहीं धोते तो खतरा टलने वाला नहीं था। आपने ये गलत सीख लिया। और जो गंदगी फैलने का और गंदे होने का जो बिलीफ था वो और गहरा हो गया। क्या समझे?
और गहरा हो गया गंदगी फैलने का डर।
हाँ, भी हाथ धोने से आपकी रॉन्ग प्रोग्रामिंग, रॉन्ग बिलीफ और मजबूत होता जा रहा है।
हो गई।
लेकिन आपको भ्रम यही था कि भाई हाथ धोने से खतरा टल रहा है, तो भ्रम में जी रही थी ना, यही भ्रम ocd है।
हम्म।
ocd को वहम का रोग भी तो कहते हैं।
हाँ।
वो इसलिए कहते हैं क्योंकि आपको वहम हो गया कि हाथ धोने से सफाई हो रही है।